जनवरी 2004 दिल्ली के 20 कैनिंग लेन स्थित एक इमारत को दुल्हन की तरह सजाया जा रहा था। जगमगाती लाइटें एक बड़े समारोह की गवाही दे रही थीं। ठंड का महीना था, लिहाजा फिजाओं में सर्द हवाओं का जोर था। सजावट का काम 14 जनवरी तक करीब करीब पूरा हो गया था और बचे कामों को करने के लिए कारगर जोर शोर से लगे हुए थे, क्योंकि 15 जनवरी को ये इमारत एक ऐसी शादी की गवाह बनने वाली थी जिस पर सत्ता के गलियारों की खास नज़र थी। ये शादी इसलिए भी खास थी क्योंकि देश का एक बड़ा सियासी परिवार इस शादी के खिलाफ था। शादी बड़ी थी लेकिन समारोह छोटा, लोगों से ज़्यादा सुरक्षाकर्मी तैनात थे। ये शादी उस वक्त की सबसे चर्चित शादियों में से एक थी क्योंकि मजहबी दीवार को तोड़कर दो दिल एक होने वाले थे। दूल्हे के परिवार की तरफ से पूरी तैयारियां हो चुकी थीं, लेकिन दुल्हन के परिवार का कोई भी सदस्य इस शादी में शामिल नहीं हुआ। इस शादी में दुल्हा थे सचिन पायलट और दुल्हन सारा अब्दुल्ला। इन दोनों युवाओं ने परिवार के खिलाफ और मजहबी दीवार को तोड़कर एक ऐसी शादी रचाई थी कि हर जुबान पर उनके प्यार के चर्चे थे। लेकिन इस सुनहरी लव स्टोरी पर ऐसा ग्रहण लगा कि आज ना सचिन के साथ सारा हैं और ना सारा के नाम के साथ पायलट जुड़ा है। नमस्कार, मैं उपेंद्र कुमार। आज सियासत में बात सचिन पायलट की शादी से लेकर सियासत तक की। इस वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि आखिर पायलट का सपना देखने वाले सचिन आखिर सियासत में कैसे आ गए। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक अपील है, अगर आपको सियासत की मेरी कहानियाँ अच्छी लगती हैं तो आप क्विंट मेंबर बनिए और हमें सपोर्ट कीजिए। इसके कई फायदे भी हैं जिन्हें आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। 30 अक्टूबर 2023 को जब ढोल नगाड़ों के साथ सचिन पायलट के समर्थक उनका टोंक से नामांकन भरवाने जा रहे थे तो उन्हें ये पता नहीं था कि पिछली बार की तरह चुनाव प्रचार करने वाली सारा पायलट की राहें जुदा हो गई हैं। पायलट के समर्थकों और चाहने वालों को तब झटका लगा जब नामांकन पत्र में पायलट ने पत्नी वाले बॉक्स के आगे तलाकशुदा लिखा। ये देखकर सब हैरान थे। अपने नेता की प्रेम कहानी से वाकिफ कार्यकर्ता कुछ समझ पाते कि मीडिया में सचिन और सारा की लव स्टोरी पर द एंड की खबरें तैरने लगी। सचिन के साथ सारा को आखिरी बार साल 2018 में देखा गया था, जब सचिन पायलट राजस्थान के डिप्टी सीएम के रूप में शपथ ले रहे थे। हालांकि उससे पहले ये खबरें आ रही थीं कि इन दोनों की राहें अलग होने की कगार पर हैं, लेकिन जब सारा ने सचिन के लिए चुनाव प्रचार किया और उनके शपथ ग्रहण में बेटों के साथ नजर आई तो पायलट के समर्थकों के लिए एक सुकून देने वाला पल था। दरअसल 19 साल पहले सचिन और सारा की लव मैरिज ने देश में खूब सुर्खियां बटोरी थी। शादी के कुछ समय बाद जब सचिन और सारा सिमी ग्रेवाल शो में आए थे तो पूरा देश इस जोड़ी का दीवाना हो गया था। हर कोई कहता था कि प्यार इसको कहते हैं। परिवार के खिलाफ होने और मजहबी दीवार के बाद भी दो खूबसूरत युवाओं ने ऐसी शादी रचाई कि हर जुबान पर उनके प्यार के चर्चे थे।
काफी कठिनाइयों के बाद दोनों शादी के बंधन में बंधे थे। जब दिल्ली में 20 कैनिंग लेन स्थित तत्कालीन दौसा सांसद रमा पायलट के घर पर सचिन सारा की शादी हो रही थी तो उस वक्त सारा के पिता डॉक्टर Farooq Abdullah लंदन में थे। भाई उमर अब्दुल्ला अपेंडिसाइटिस के इलाज के लिए दिल्ली के बत्रा हॉस्पिटल में भर्ती थे। यानी वधु पक्ष की ओर से किसी ने भी शादी में शिरकत नहीं की। हालांकि असली वजह यह भी थी कि अब्दुल्ला परिवार इस शादी के खिलाफ था। पिता और भाई ने इस शादी का विरोध ही किया था। जानकारों का मानना है कि ऐसा इसलिए नहीं था कि अब्दुल्ला परिवार में मजहबी दीवार को तोड़कर पहली बार शादी हो रही थी। इससे पहले खुद Farooq Abdullah ने क्रिश्चियन मौली अब्दुल्ला से शादी की थी। उनके बेटे और सारा के भाई उमर अब्दुल्ला ने एक हिंदू लड़की पायल नाथ से निकाह किया था। ये विरोध इसलिए था कि अब्दुल्ला परिवार की कोई लड़की एक हिंदू लड़के से शादी कर रही थी, जो राजनीतिक रूप से परिवार को शूट नहीं कर रहा था। इस शादी में उनके राजनीतिक हित टकरा रहे थे। हालांकि कुछ समय बाद परिवार ने इस शादी को हरी झंडी दे दी। कई समारोहों में फारूक और उमर अब्दुल्ला सचिन पायलट के साथ नजर आए और उन्हें मंच साझा करते देखा गया। सिमी ग्रेवाल के साथ एक इंटरव्यू में पायलट ने कहा था कि धर्म एक बहुत ही व्यक्तिगत मामला है। जब आप जिंदगी के अहम फैसले लेते हैं तो सिर्फ धर्म और जाति के आधार पर फैसले नहीं लेने चाहिए। सचिन और सारा की मुलाकात पढ़ाई के दौरान लंदन में हुई थी। दरअसल नब्बे के दशक में जम्मू कश्मीर बुरे दौर से गुजर रहा था, लिहाजा Farooq Abdullah ने बेटी को पढ़ने के लिए लंदन भेज दिया। इधर अपनी स्कूली पढ़ाई पूरी करने के बाद सचिन पायलट भी आगे की पढ़ाई के लिए लंदन पहुंचे थे। इसी दौरान सारा और पायलट की मुलाकात हुई थी। इन मुलाकातों ने दोस्ती का रूप लिया और फिर धीरे-धीरे ये दोस्ती प्यार में बदल गई। एक इंटरव्यू के दौरान सारा पायलट ने बताया था कि जब सचिन पायलट अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद भारत लौट आए थे और मैं लंदन में ही थी, तो हम दोनों फोन पर काफ़ी देर तक बातें किया करते थे। इसमें काफ़ी पैसे खर्च हुए। जब हम लोगों को लगा कि हम दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हैं तो हमने शादी करने का फैसला किया। हम दोनों का परिवार राजनीति में था, लिहाजा दोनों परिवार एक दूसरे को अच्छी तरह से जानते थे। लेकिन जब हम लोगों ने शादी के बारे में बात की तो इसके लिए राज़ी नहीं हुए थे। दो साल, तीन साल और ऐसे करते करते पाँच साल गुजर गए। तब तक सचिन पायलट का परिवार राजी हो गया था, तो हमने निश्चय किया कि अब हमें शादी करनी ही है। हाँ, कठिनाइयाँ ज़रूर आई, लेकिन अंततः हम सफल हुए और परिवार भी हमारे साथ है। साल 1977 में यूपी के सहारनपुर में जन्मे पायलट ने उच्च शिक्षा प्राप्त की है। उनकी प्रारंभिक शिक्षा नई दिल्ली में एयरफोर्स बाल भारती स्कूल में हुई और फिर उन्होंने दिल्ली के सेंट स्टीफेंस कॉलेज में शिक्षा प्राप्त की। इसके बाद पायलट ने अमेरिका में एक विश्वविद्यालय से प्रबंधन में स्नातकोत्तर की पढ़ाई की। इसी दौरान सारा पायलट से उनकी मुलाकात हुई थी। सचिन पायलट साल 2002 में कांग्रेस में शामिल हुए थे। इसके बाद वह राजनीति की सीढ़ियां चढ़ते चले गए। 2004 में सचिन सांसद बन गए। उस वक्त उनकी उम्र केवल 26 साल की थी। छोटी उम्र में ही उन्होंने कई मुकाम हासिल किए, जिसके लिए कुछ नेताओं को सालों तक इंतजार करना पड़ता है।
सचिन बत्तीस साल की उम्र में केंद्रीय मंत्री बन गए और 36 साल की उम्र में राजस्थान प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष और साल 2018 में राजस्थान के डिप्टी सीएम भी बने थे। सचिन ने अपने राजनीतिक सफर के बारे में कहा था कि जब मेरे पिता जिंदा थे तो मैंने कभी उनके साथ बैठकर अपने राजनीतिक सफर को लेकर कोई बात नहीं की, लेकिन जब उनकी मौत हो गई तो ज़िंदगी एकदम बदल गई। इसके बाद मैंने सोच समझकर राजनीति में आने का फैसला किया। किसी ने भी राजनीति को मेरे ऊपर थोपा नहीं। मैंने अपनी पढ़ाई से जो कुछ भी सीखा था, मैं उसकी बदौलत सिस्टम में एक बदलाव लाना चाहता था। कांग्रेस पार्टी में शामिल होने से पहले सचिन पायलट बीबीसी के दिल्ली स्थित कार्यालय में बतौर इंटर्न और अमेरिकी कंपनी जनरल मोटर्स में काम कर चुके हैं, लेकिन बचपन से वो भारतीय वायुसेना के विमानों को उड़ाने का ख्वाब देखते आए थे। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा था कि जब मुझे पता चला कि मेरी आंखों की रोशनी कमज़ोर है तो मेरा दिल टूट गया, क्योंकि मैं बड़ा होकर अपने पिता की तरह एयरफोर्स पायलट बनना चाहता था। स्कूल में बच्चे मुझे मेरे पायलट सरनेम को लेकर चिढ़ाया करते थे, तो मैंने अपनी मां को बताए बिना हवाई जहाज़ उड़ाने का लाइसेंस ले लिया। 11 जून 2000 को एक बड़े सड़क हादसे में पिता राजेश पायलट की मौत ने युवा सचिन पायलट के जीवन की दिशा को ही बदल दी। हालांकि सचिन पायलट के लिए राजनीति कोई नई नहीं थी, लेकिन चुनौतियां बहुत थीं। जब सचिन पायलट ने अपने पिता की राजनीतिक विरासत संभालना शुरू किया तो अपने पिता के अंदाज में खुद गाड़ी चलाकर गांव-गांव घूमना शुरू किया था। कांग्रेस में शामिल होने के बाद उन्हें डायनेस्टिक लीडर होने यानी वंशवाद के कारण राजनीतिक लाभ मिलने जैसी आलोचनाओं का सामना करना पड़ा था। इस दौरान पायलट ने एक इंटरव्यू में कहा था कि राजनीति कोई सोने का कटोरा नहीं जिसे कोई आगे बढ़ा देगा। इस क्षेत्र में आपको अपनी खुद जगह बनानी होती है। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और सियासत का अगला एपिसोड किस पर होना चाहिए ये भी सुझाव दें। आपसे सियासत का कोई एपिसोड छूट ना जाए इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। फिर मिलते हैं एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।